Hello students, today we are going to read our next lesson, lesson number 7, tongue and teeth. इस लेसन में हम पढ़ेंगे टंग और टीथ के बारे में। Let's start. Our mouth contain teeth and tongue. कि हमारे, आप सबको पता है हमारे माउथ के अंदर क्या होते हैं, टीथ होते हैं और एक टंग होती है। Both the teeth and tongue help in digestion of food. और ये दोनों ही टीथ भी और टंग भी फूड के डाइजेशन में यानी फूड को डाइजेस्ट करने में हमारी हेल्प करते हैं। तो आपको पता ही है टीथ क्या काम करते हैं। टीथ जो है फूड को चीव करके, चबा चबा करके बिल्कुल छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं। तो सबसे पहले टीथ के फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे। Teeths are hardest organ of our body. हमारी बॉडी का सबसे हार्डेस्ट ऑर्गन क्या होते हैं, teeth. They are fixed in jaw. Jaw क्या होता है, जबड़ा। ये जबड़े के अंदर फिक्स होते हैं, मुंह के अंदर जो जबड़े होते हैं उनके अंदर टीथ जो है वो फिक्स होते हैं। And covered by gums with our mouth. और इसके चारों तरफ मसूड़े, जिनको हम मसूड़े बोलते हैं, मसूड़ों के बीच में जो है ये, अ, लगे होते हैं, यानी मसूड़े इनको कवर करते हैं टीथ्स को। इसके आगे आपके लिए क्लासरूम एक्टिविटी दी गई है। इमेजिन, इमेजिन मतलब सोचो, there are no teeth in your mouth. अगर आपके मुंह में एक भी टीथ ना हो, एक भी दांत ना हो, what are the things you will not able to do. तो ऐसी कौन कौन सी चीज़ें होंगी, कौन कौन से काम होंगे जिनको आप नहीं कर पाओगे बिना दांतों के। यानी आप ऐसा सोचोगे अगर आपके मुंह में एक भी दांत ना हो तो वो कौन कौन से काम है जिनको आप नहीं कर पाओगे बिना दांत के। तो आप सब जानते हैं, would you a you be able to eat food, क्या आप खाना खा पाओगे बिना दांतों के? नहीं, नहीं खा पाएंगे हम बिना दांतों के। हम जो है फूड, कोई भी फूड जो है वो नहीं खा पाएंगे अच्छे से। Would you be able to speak, क्या आप बोल पाओगे? नहीं, हम बिना दांतों के क्लियरली बोल भी नहीं सकते। आपने अपने आसपास देखा होगा जिन लोगों के दांत नहीं होते हैं ओल्ड एज में, तो वो जो है साफ क्लियर नहीं बोल पाते हैं। तो दांत जो है वो हमारे बोलने में भी हेल्प करते हैं। Without allowing your tongue to, और ऐसा आप करके देख सकते हो कि अपनी टंग को बिना हिला हिलाए कुछ अल्फ़ाबेट्स आप बोल के देख लीजिए, आपसे नहीं बोला जाएगा। How would you look without teeth, और बिना दांतों के आप कैसे दिखाई देते हो। यानी दांत जो है वो हमारे फेस को एक शेप देते हैं। दांतों की हेल्प से हमारे फेस की जो बनावट है वो फिक्स रहती है, यानी कि हम सुंदर भी दिखते हैं और फेस की बनावट अच्छी लगती है। तो क्या क्या फंक्शन हुए टीथ, टीथ के, यहाँ पर हम देखेंगे। The function of our teeth are, number one, they help us to chew the food. वो हमारी फूड को च्यू करने में हेल्प करते हैं। च्यू मतलब होता है चबाना, यानी सबसे पहले तो इनका काम क्या है, जो भी हम खाना खाते हैं ये उसको चबाने में हमारी हेल्प करते हैं।
They help us to speak clearly. इसके अलावा अभी हमने देखा कि बिना दांतों के हम बोल नहीं सकते हैं अच्छे से, क्लियरली हम कुछ भी जो है बोलना चाहें वो बोल बोल नहीं पाएँगे, तो ये हमारी क्लियर बोलने में भी हेल्प करते हैं। अगला फंक्शन है they help us to look beautiful. इसके अलावा दांत जो है वो हमारे सुंदर दिखने में हेल्प करते हैं। दांतों की वजह से हमारा फेस जो है वो सुंदर दिखाई देता है और दांतों की वजह से फेस की जो बनावट है, चेहरे की जो बनावट है वो अच्छी लगती है। आगे पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ टीथ, यानी हमारे पास कौन कौन सी तरीके के दांत हैं। क्या सारे मुंह में दांत एक जैसे ही सारे दांत हैं हमारे पास, या फिर वो अलग अलग टाइप के हैं। इन आवर चाइल्डहुड, चाइल्डहुड होता है बचपन, we have two set of milk teeth and और टेम्पोरेरी टीथ। तो जब हम बचपन में होते हैं, जब छोटे होते हैं, तो हमारे पास मिल्क टीथ होते हैं। सबसे पहले हमारे पास मिल्क टीथ यानी जिनको टेम्पोरेरी टीथ कहा जाता है। There are twenty teeth in this set, और यहाँ पर इस सेट में सिर्फ बीस दांत होते हैं। By the age of six और seven years these teeth start falling, और जब आप छः या सात साल के हो जाते हो तो इन दांतों में से एक एक करके जो है टूटना यानी गिरना शुरू हो जाता है। Permanent teeth are start coming at their place, और जो दांत टूटता है उसकी जगह नए टीथ आ जाते हैं, यानी उन टीथ को हम क्या बोलते हैं, परमानेंट टीथ। तो इस तरीके से हमारे पास सबसे पहले दो तरीके के सेट होते हैं, एक होता है टेम्पोरेरी और एक होता है परमानेंट। टेम्पोरेरी मतलब जो बचपन में होता है, जो छः सात साल के होने के बाद वो दांत जो है वो टूट जाते हैं और उनकी जगह नए दांत आ जाते हैं, जिनको हम परमानेंट सेट ऑफ टीथ कहते हैं। Slowly the whole baby set is replaced by permanent teeth, यानी कि धीरे धीरे करके जो बचपन के जो टीथ होते हैं वो रिप्लेस कर दिए जाते हैं परमानेंट टीथ से, जो कि थर्टी टू इन नंबर होते हैं। यानी कि परमानेंट टीथ जो है वो थर्टी टू होते हैं, जो टेम्पोरेरी टीथ थे यानी मिल्क टीथ जिनको दूध के दांत कहा जाता है वो बीस होते हैं। The last four of the permanent teeth set called wisdom teeth, और उन थर्टी टू में से भी जो लास्ट के चार जो टीथ होते हैं, यानी कि दो अपर जा में और दो लोअर जा में, इनको हम बोलते हैं विजडम टीथ, यानी कि इनको विजडम टीथ कहा जाता है। Usually come out between the age of seventeen to the twenty one, और इनमें से ये ज़्यादातर सत्रह से इक्कीस साल के जब आप हो जाते हो तो उस एज में ये लास्ट के चार टीथ जो हैं वो आते हैं। There are a child has twenty eight teeth she become a adult. एस जब किसी चाइल्ड के, जब किसी बच्चे के पूरे ट्वेंटी एट टीथ आ जाते हैं तो हम उसे बोलते हैं अडल्ट, यानी कि वो अडल्ट हो गया, यानी अडल्ट होने की एज तक ट्वेंटी एट टीथ जो है वो आ जाते हैं। और उसके बाद सत्रह से इक्कीस साल के बीच में बाकी के बचे हुए चार जिनको हम विजडम टीथ बोलते हैं वो बाद में आते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास दो सेट होते हैं, एक परमानेंट और दूसरा टेम्पोरेरी। टेम्पोरेरी जो है वो छः सात साल में रिप्लेस कर दिया जाता है परमानेंट टीथ से। तो आज इतना ही, अगले वीडियो में है लेसन का नेक्स्ट पार्ट रीड करेंगे। Thank you for watching.